जहां एक तरफ कहा जाता है कि आज जो इंडस्ट्री है वो बेहत प्रोफेशनल हो गई है वहीं पहले के जमाने में अक्टर्स को बहुत एक्स्प्लॉइट किया जाता था और हिरोईन्स का तो पूछो ही मत उनके साथ तो बहुत गलत वहवार होता था उन्हें प्रोफेशनली काफी टॉर्चर किया जाता था ये खुलासा किया है मंदाकिनी ने राम तेरी गंगा मैली फेम आक्टरस ने बताया कि कैसे प्रोडूसर्स ना सिर्फ उन्हें पैसे कम देते थे बलकि एक ही फिल्म को लेकर दो-तिन हिरोईन्स का नाम जो है अनाउंस कर दिया करते थे मंदाकिनी ने कहा कि मान लीजिए किसी डिरेक्टर प्रोडूसर ने मुझे एक फिल्म के लिए साइन कर दिया बात हो चुकी है, साइन हो चुका है और उसके दो-तिन दिन बात वही डिरेक्टर प्रोडूसर एक नई हिरोईन के साथ सेम फिल्म को अनाउंस कर देंगे फिर जब उनसे पूछो कि आपने मुझे तो साइन किया तो आपने इसका नाम क्यों अनाउंस किया तो वो कहते हैं कि इसके साथ दो-तिन गाने करने हैं और कुछ नहीं अच्छिली प्रोडूसर ऐसा इसलिए करते थे क्योंकि दोनों-तीनों हिरोईन में से जो कम पैसे में मानेगी उसे ही फिल्म में कास्ट किया जाएगा यानि कि options तयार रखते थे कि ये नहीं तो वो वो नहीं तो वो कोई और तो करेगी ही character के हिसाब से या acting के हिसाब से actresses को नहीं लिया जाता था कौन कितने कम पैसे में काम करेगे कौन कितने कम सवाल पूछेगी उसके साथ काम किया जाता था मन्दाकिनी ने कहा कि उस दोरान हिरोईनों को एक फिल्म के लिए एक से डेल लाग से जादा नहीं मिला करते थे और जब किसी डिरेक्टर को इससे कम में हिरोईन मिल जाती थी तो वो मंदाकिनी को रिप्लेस करके कम पैसा चार्च करने वाली हिरोईन को ले लिया करते थे